नमस्कार दोस्तों, पिछले दो तीन वर्षों में देश के अंदर एक rape case के बारे में बहुत चर्चा हुई है, that is related to Kerala nun rape case. आज ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आज वहां पर एक ट्रायल कोर्ट का रिजल्ट सामने आया है, अनाउंस किया गया है। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो जो bishop हैं जिनके ऊपर ये चार्जेस लगाए गए थे, bishop franco mulakkal, उनको यहां पर acquit कर दिया गया है ट्रायल कोर्ट के द्वारा, मतलब कि निर्दोष बोला गया है जो भी चार्जेस लगाए गए थे। हो सकता है अब इसके आगे फर्दर हाई कोर्ट में इसकी सुनवाई की जाएगी, जो भी होगा। लेकिन इस पूरे वीडियो के अंदर मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि पूरा मामला है क्या और ये इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट क्यों है भारत के लिए, क्योंकि पहली बार अगर आप देखिए तो इस तरह का केस जो है वो भारत में सामने आया। ऑल्दो कई बार आरोप लगते रहे हैं कि चर्चेस के अंदर जो bishop वगैरह हैं उनके द्वारा गलत काम किया जाता है, लेकिन ये चीज़ सामने नहीं आती है। तो इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहाँ से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एम सी क्यूज़ अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहाँ पर स्टोरीज़ में आपको सभी एम सी क्यूज़ मिल जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे एग्जैक्टली यहाँ पर हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। देखिएगा, जो bishop की हम बात कर रहे हैं franco mulakkal, ये former bishop रह चुके हैं जालंधर डायोसीज के। जालंधर डायोसीज बेसिकली क्या होता है, आप देश के अंदर देखिए तो बहुत सारे आपको चर्चेज वगैरह देखने को मिलते हैं, ठीक है, कैथोलिक चर्च की मैं बात कर रहा हूं। तो क्या होता है कि ए, एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के, जैसे जालंधर जो डिस्ट्रिक्ट वाला हो गया उसके अंदर जितने भी चर्चेज आएंगे उनके हेड ये रहेंगे, तो उनके bishop रहेंगे, उनके हेड रहेंगे जिनको पूरा टेकन केयर किया जाएगा। तो जालंधर जो डायोसीज थे उनका जो bishop है franco mulakkal, उनके ऊपर यह आरोप लगाया गया था और आज फ्राइडे को kerala के अंदर जो ट्रायल कोर्ट है उन्होंने उनको acquit कर दिया है, निर्दोष बोला है। और ये सारा कुछ आप देख सकते हो, जो कोट्टयम एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जज हैं जी गो, गोपा कुम, कुमार, उनके द्वारा ये पूरा वर्डिक्ट अनाउंस किया गया। अब क्वेश्चन ये आता है कि पूरा nun rape case exactly था क्या। देखिएगा, जून 2018 में kerala के अंदर यहाँ पर एक पुलिस स्टेशन है जिसका नाम है कुराविलंगड़। कुराविलंगड़ मैं आपको बताऊं तो मैप में अगर आप देखिए तो जो kerala का मैप अगर आप देखोगे तो सेंटर में यहाँ पर आपको पता है एक शहर है कोची। कोची के जस्ट नज़दीक आपको पता है ये पूरा बैक वाटर आपको पता होगा वेम्बनाड लेक के नाम से। तो उसके अगर आप eastern side, right side, Vembanad lake के राइट साइड यहाँ पर कहीं देखेंगे तो ये आपको जगह देखने को मिलेगा पुलिस स्टेशन कुर, कुराविलंगड़, ठीक है। तो वहां पर एक सीनियर nun के द्वारा एफआईआर दर्ज किया गया था और उन्होंने बेसिकली आरोप ये लगाया कि ये जो franco mulakkal हैं उस समय तो क्या थे कि ये जालंधर डायोसीज के वहां पर हेड बनाए गए थे, bishop थे वहां पर, राइट। तो उन्होंने यहां पर आरोप लगाया कि 2014 से 2016 के बीच में जब ये bishop यहां पर रहा करते थे तब 2014 से 16 के बीच में करीब 13 टाइम्स, 13 बार अननेचुरल सेक्स किया गया था, रेप का चार्जेस यहां पर उनके ऊपर लगाया गया। तो ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। Bishop का कहना था कि जो भी चार्जेस मेरे ऊपर लगाए जा रहे हैं ये सब फैब्रिकेटेड हैं। Bishop ये कह रहे थे कि मैं, हमने उनके उनको पनिश किया था। जो सीनियर nun है, nun बेसिकली क्या होता है ना कि अगेन किसी भी चर्च में क्या होता है कि वो अपने आप को समाहित कर देती हैं। मतलब कि एक प्रकार से आप कह सकते हैं जो पूरा जीवन है, ठीक है, वो अपना दे देती हैं वहाँ पर। She should be unmarried, unmarried virgin होनी चाहिए, कई सारे कंडीशंस होते हैं। तो उसी प्रकार से क्या है कि जो nun है, सीनियर nun थी, उनके ऊपर हमने हमने एक्शन लिया था क्योंकि कुछ कंप्लेन आई थी उनके खिलाफ, और उसी की वजह से यहाँ पर bishop के ऊपर रेप के चार्जेस उन्होंने लगा दिए, ऐसा bishop का कहना था। और जैसे ही यहाँ पर एफआईआर वगैरह दर्ज किया गया था सीनियर nun के द्वारा, और उसके आगे क्या होता है सितंबर 2018 में, क्योंकि जस्ट चार्जेस एफआईआर दर्ज कर देने से यहाँ पर क्या है कि पुलिस एक्शन नहीं ले रही थी, और यूजुअली वही होता है कि ज़्यादातर एक्शन लिए ही नहीं जाते हैं। लेकिन उन उन nun के क्लोज जितने भी बाकी नन्स थे वो हंगर स्ट्राइक पर चले गए। Kerala हाई कोर्ट प्रीमाइसेस में वहाँ पर हंगर स्ट्राइक पर चली गई और जो मुलक्कल हैं उनको अरेस्ट का डिमांड किया। फाइनली जाकर यहाँ पर आप देख सकते हो जो मुलक्कल है उनको जलंधर से Kerala लाया गया और तीन दिन तक उनसे पूछताछ की गई और फाइनली उनको अरेस्ट भी कर लिया गया था। एंड I am sure कि आपको याद भी होगा पूरे टीवी न्यूज़ मीडिया वगैरह में बहुत ज़्यादा इसके बारे में खबर चल रहा था, लगातार हो क्या रहा है, क्योंकि पहली बार इस तरह की घटना देश के अंदर चर्च से रिलेटेड आपको देखने को मिल रही थी। और क्या होता है कि अरेस्ट करने के एक महीने के बाद ही उनको रिलीज भी कर दिया जाता है, बेल पर रिलीज कर दिया जाता है। फिर जो पूरा ट्रायल है, जो पूरे केस की सुनवाई होती है, वो आपका सितंबर 2020 से स्टार्ट होता है। ऑल्दो अगर आप देखोगे जो मुलक्कल हैं वो हाई कोर्ट जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट भी जाते हैं और कहते हैं कि ये जो ट्रायल है वो नहीं होना चाहिए क्योंकि जो भी चार्जेस हैं वो गलत हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट सब मना कर देते हैं, कहते हैं नहीं, जो लोअर कोर्ट में जो भी ट्रायल वगैरह चलना है वो यहाँ पर चलता रहेगा। तो ट्रायल के दौरान मुलक्कल के ऊपर जो भी चार्जेस वगैरह की हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो पुलिस ने चार्ज लगाया इलीगल कन्फाइनमेंट का। मतलब पुलिस खुद कह रही है कि यहाँ पर हाँ इलीगल कन्फाइनमेंट किया गया, सेक्सुअल हैरेसमेंट किया गया through abuse of power, unnatural sex किया गया, rape, outraging the modesty of a woman, ये सारे चार्जेस आपको देखने को मिलेंगे। और इसको पूरा इसके जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर थे वो वाईकॉम के जो डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस थे के सुभाष, वो इसको लीड कर रहे थे। और अब फाइनली जो ट्रायल कोर्ट का वर्डिक्ट आया वो करीब 105 डे लॉन्ग ट्रायल चला था क्लोज डोर में, क्योंकि रेप का पूरा मामला था तो क्लोज कोर्ट के अंदर यहाँ पर पूरा ट्रायल चला था। और इसमें बताया जाता है कि 83 विटनेसेस लाए गए थे, जिसमें से 39 ने जो प्रोसिक्यूशन है, प्रोसिक्यूशन मतलब जो nun हो गई, जो सीनियर nun जिन्होंने आरोप लगाया था, उन्होंने उनके फेवर में यहाँ पर 39 विटनेसेस ने आ, आ, जो है फेवर किया। लेकिन जो डिफेंस है, डिफेंस मतलब जो मुलक्कल हो गए जिनके ऊपर रेप का चार्जेस लगा था, आ, वो, वो आप देख सकते हो उन्होंने अपनी तरफ से 4 bishop, 11 priest, 25 nun, 7 magistrate, कई लोगों को अपने आ, साथ लेकर आए थे कि देखिए हम, हम मेरे ऊपर जो चार्जेस लगे हैं वो सब गलत हैं। तो ये सब कुछ के आधार पर कहीं ना कहीं जो ट्रायल कोर्ट है उन्होंने यहाँ पर फाइनली फैसला लिया कि ये सिद्ध नहीं होता है जो भी रेप के चार्जेस जो भी कुछ है, और इसीलिए वो निर्दोष यहाँ पर साबित पाए जाते हैं। तो ये तो पूरा आपका कोर्ट हो गया। अब जो भी है अब देखना होगा, हो सकता है जो सीनियर nun है वो अब हाई कोर्ट जाएंगी इस फैसले के खिलाफ, जो भी होगा वो हम देखेंगे आगे। लेकिन फाइनली क्वेश्चन ये आता है कि इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट क्यों है, मायने क्यों रखता है। जैसा कि मैं बता रहा था कि पहली बार ऐसा हुआ है देश के अंदर एक कैथोलिक bishop को अरेस्ट किया गया था, आज तक कभी नहीं किया गया।
कि अगर उनके ऊपर चार्जेस लगा हो रेप का, सेक्सुअल हैरेसमेंट का, भारत में पहली बार हुआ कि उनको किसी कैथोलिक bishop को जो है अरेस्ट किया गया है। उसके अलावा यहाँ पर जब जब यहाँ पर पुलिस ने चार्जेस लगाए थे तब उनको ऑफिशियल ड्यूटीज से अपना हटाना पड़ा था। जलंधर डायोसीज मैंने आपको बताया था, वहाँ से उनको रिलीव कर दिया गया था। और एक प्रकार से पहली बार देश के अंदर स्पॉटलाइट आता है इस तरह के जो हॉरर्स फेस की फेस किए जाते हैं नन्स के द्वारा। देखिए, बहुत बार केसेस सामने आते हैं, कई बार nun के बयान सामने आते हैं कि हमारे ऊपर रेप किया जा रहा है, अत्याचार हो रहा है, लेकिन वो कभी भी स्पॉटलाइट में नहीं आ पाता है। लेकिन इस केस के थ्रू जो है इस चीज़ को सामने लाया गया, ये काफ़ी बड़ी बात थी। ऑफन यहाँ पर यही बोला जाता है कंप्लेंट्स किए तो जाते हैं हैरेसमेंट के चर्चेस के अंदर, लेकिन जो सीनियर क्लर्जी है उसको अननोटिस कर देते हैं, उसको हायर मैनेजमेंट तक चीज़ें और नहीं जा पाती। तो ये सब कुछ काफ़ी क्लोज डोर में ही ख़त्म हो जाता था। और इसीलिए कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि इस पर्टिकुलर केस की वजह से और आगे डिस्कशन होगा और आगे चीज़ें बढ़नी चाहिए और ये बताना चाहिए कि किस तरह से चर्चेस के अंदर जो और पूरे मामले हैं, अगर कोई भी चीज़ आता है उसको सही अंजाम तक पहुंचाया जा सके। मैं यहाँ पर कोई निर्णय नहीं ले रहा हूँ, कोई जजमेंट पास नहीं कर रहा हूँ कि यहाँ पर क्या हुआ, वो तो कोर्ट का मानना है कि जो भी कोर्ट फैसला सुनाएगी। लेकिन अगर किसी भी नन्स के द्वारा अगर इस तरह की कंप्लेन आती है तो एक प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए। इनफैक्ट मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर एक मूवी है स्पॉटलाइट करके, आपने नहीं देखा है जरूर देखना। ये चाइल्ड सेक्स अब्यूज से रिलेटेड था, इसी से आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा, ठीक है, कि किस तरह से चीज़ें वर्क करती हैं। तो यही पूरा वीडियो था। I hope कि हर एक चीज़ इसके जो पहलू थे आपको समझ में आ गए होंगे। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम सेक्सुअल अब्यूज़ वगैरह की बात कर रहे हैं, तो चाइल्ड सेक्स अब्यूज़ से रिलेटेड एक एक्ट पास किया गया हमारे देश के अंदर, जिसको पॉक्सो एक्ट कहते हैं, राइट। तो इससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट हैं। जैसे पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि हर एक जो क्राइम होता है चिल्ड्रन के खिलाफ उसको इस एक्ट के थ्रू रिपोर्ट करना होता है, ठीक है। और दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि अगर कोई पर्सन यहाँ पर अगर उसको पता है कि किसी चिल्ड्रन के खिलाफ सेक्सुअल ऑफेंस हुआ है, अगर उसको पता है और उसको अगर वो रिपोर्ट नहीं करता है तो उसके ऊपर भी सजा हो सकती है। क्या ये ऐसा लिखा है एक्ट के अंदर? तो ये दो स्टेटमेंट है, बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.